नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त बबलू कुमार और आप देख रहे हैं बबलू यूट्यूब चैनल को। दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके बताएं कि वीडियो आपको कैसी लगती है। तो दोस्तों, आज मैं स्कूल जा रहा था तो रास्ते में पड़ता है सौरेजी पुल। यहाँ पे देख रहे हैं आपकी कितनी भीड़ इकट्ठी हुई है। तो लोगों से पूछा गया तो पता किया गया तो लोगों का कहना है कि यहीं के पास के गांव के ही एक पिता ने अपने पुत्र को ला करके नदी में फेंक दिया। तो जो कि वो एक गांव के ही है, बगल में ही गांव है। तो यहाँ पे इतनी भीड़ इकट्ठा हुई है, यहाँ पे दो दो तीन तीन नाव चल रहा है, कई कई लोग घुस करके उस नदी में, उस पानी में, और आप देख रहे हैं कि पानी में घुस करके और उस लड़के को ढूंढा जा रहा है, जो कि ये घटना एक घंटे पहले की है, लेकिन अभी तक वह लड़का मिला नहीं है। और कई लोग पानी के अंदर आप देख रहे हैं कि घुस करके और चारों तरफ खोजा जा रहा है, लेकिन वह लड़का मिल नहीं पा रहा है। तो देखिए, यह पिता ने अपने पुत्र के साथ क्या किया, यह यहाँ के लोगों का कहना है कि उसके पिता ने ही ला करके उसे इस नदी पे फेंक दिया है, नदी के अंदर मतलब पुल के ऊपर से नीचे फेंक दिया। तो देखिए यहाँ पे कितनी भीड़ लगी हुई है, किस तरह से निकाला जा रहा है। तो आइए मैं आपको चारों तरफ का दिखाता हूँ कि किस तरह से यहाँ पे भीड़ लगी हुई है और क्या है। दोस्तों, यहाँ इतना कुहासा है कि कुछ भी साफ दिखाई नहीं दे रहा है। कुहासा की वजह से वीडियो साफ नहीं आ सका है, लेकिन मैंने फिर भी कोशिश किया है कि साफ आ जाए। तो दोस्तों, क्या कारण है कि पिता ने फेंका कि नहीं फेंका, कि क्या हुआ, कैसे लड़का गिरा, लेकिन यहाँ पे जो लोग खड़े हैं इनसे पूछने के बाद यही पता चलता है। लेकिन अभी सच्चाई क्या है, अभी लड़का अभी तक मिला भी नहीं है, हैं? तो इसके बारे में कुछ कहना अभी उचित नहीं है। ये तो आने वाले समय में जल्द ही बहुत पता चल जाएगा कि सच्चाई क्या है, किसने फेंका कि गिरा या क्या हुआ है। जो देखा है वो बताएगा ही। अभी फ़िलहाल इतनी भीड़ लगी हुई है और उस बच्चे को लोग ढूंढ रहे हैं, लेकिन देखिए कब तक मिलता है, क्या होता है। अभी पूरी तरह से यहाँ पे भीड़ जमा हुई है। आप देख ही रहे हैं कि यहाँ पे किस तरह से भीड़ जमा हुआ है, देख ही सकते हैं। तो आगे क्या कहें, अब लड़का मिलेगा कब मिलेगा यह कहना अभी उचित नहीं है। कैसे गिरा, क्या हुआ, यह भी कहना उचित नहीं है। पहले ही किसी को दोष लगा देना, किसी पे उंगली उठाना अच्छा नहीं है, लेकिन सच्चाई तो एक दिन ना एक दिन सामने आएगी ही, आज हो या कल हो या 2 घंटा हो या कभी भी हो। तो आइए देखते हैं और।